वेलकम तो माई यूट्यूब चैनल तुड़े वी आर गोईंग टू डिसकास अवाट दी एक्सपोनेंट चैप्टर फोर क्लास सेवन चैप्टर नमर फाइव यह हमारा है इस चैप्टर में हम लोग एक्सपोनेंट के बारे में देखने जा रहे हैं जैसे हम जूनियर ग्लास पर पढ़े थे कि अगर स्कॉर्ड लिखना होता है अगर तुइंटु टू इंटू इन टू इन टू रिखते हैं उसको का के जाता है यह कितने टाइम जाड़ा है इसको हम लिखते हैं तो यहां बात हम करते हैं कि यह जो हमारा तू यहां पर है यह क्या है बेस है और यह एन जो है वह क्या है एक्सपोनेंट है यह यह इसी को इंडेक्स बिकाते हैं नहीं तो पावर भी लोग करते हैं तो और इस फॉर्म को करते हैं जैसे तू लिपावड एन है यह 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 हमारा जो सब होता है यह इस पोनेंसियल मोब आइंग स्थित और में chce खेंजम हो और उप्टे यहां पे कि अगर बोला जाए हमको की एक आपको को दे दिया जाए कि express the following into exponent CL form तब हमनों क्या करते हैं जैसे 2 दी पावर 3 3 into total 3 into total 3 into total इसको तू इन्टो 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 लिखेंगे दिवाइड दिवाइड taşbelow ना इसको बच्छे लोग 16 divided by 81 लिखेंगे यह एक्सपानुंसिल फॉं में एक्सेटि एइजा इस पावर कितना हो जागा इसको लिख सकते हैं यह हमारा एक्सपोनेंसिल फोर्म ठीक है उसी तरह निगेटिव नंबर देदें माइनस टूइन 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 टूइस तरह कुछ नंबर है तो बहुत भुछे आप आपनूइंसिल फोर्म नहीं है ओए ऐसको मद खोंट आपलाइड हो रहious दो मुल्स टूर्बाय मोइन फोर्म फोलो इंटू एउठ्पोनेंसिल फोठं अगर इक्सपोनेंशिल में दिया हुआ वैलू यह तो फर्स्ट टैप कर देखा जाए आपको कोश्टन कहेगा कि इवालुएट किजी एक्सपोनेंशियल टू सिंप्लेस फॉर्म हाना कि इवालुएट कि दी फॉलोइंग ना मानगे तो लए वैल विट फॉलोइंग बोल रहा है कुश्टन नम्रोन अगर तू दी पावर पो डिवाइड दवाइड बाइट टू पावर टू है तो यहां पर हम क्या लिखेंगा तू इंटू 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 लिखेंगे डिवाइड बाइड तो 1 by 4 answer हो जागा तो यह हुगा evaluate यह exponential फोर्म नहीं हुगा minus 2 divided by minus 3 का whole power 4 तो इसको minus minus cut जाएगा यहां पे और 2 पावर 4 divided by 3 to power 4 लिख सकते हैं ठीक है यह हमारा क्या हो जाएगा 2 into 2 into 2 into 2 divided by 3 into 3 into 3 into 3 हाना तो 2 2 जा 4 4 2 जा 8 8 2 जा 16 3 is a 9 and 9 3 is a 27 and 3 81 ठीक तो 16 by 81 आपका यह हो गया अप हम लोग मुव करते हैं अपने लाउ लॉज और एक्स्पॉनेंट पैषला हमारा लॉज काता है कि किसी भी नंबर का पावर एन है इंटू सेम नंबर का पावर में है तो बेस यहां पर क्या है ए और ए है मतलब बेस अगर सेम है बेस बेसेज आर सेम एंड बोट आर इन मल्टिप्लाइड फॉर्म अगर मल्टिप्लाइड है तो पावर या एक्सपोनेंट में सुद्पी added हाँ ना तो हम exponent को क्या कर देंगे add कर देंगे a to power n plus n हो जाएगा n plus m ठीक है न इस पर example देख लेते हैं for example अगर हम लिखे 5 to power 4 into 5 to power 3 तो यह क्या लिखाएगा 5 to power 4 plus 3 यह क्या हो जाएगा 5 to power 7 अगर question है 3 to power 4 into 3 to power minus 2 अना तो देखो minus से हमको मतलब नहीं power negative से हमको मतलब नहीं बेस सेम हैं और दोनों क्या है multiplied में हैं तब हम क्या करेंगे power को add कर देंगे add कर देंगे यहां पर देखो प्लस माइनस माइनस हो जाएगा 3 to power 4 प्लस माइनस 2 यह क्या हो जाएगा 3 to power 4 माइनस 2 यह 3 का स्क्वार हो जाएगा this can be written as 9 अना तो इस तरह हम लोग पहला लोग का इस्तमाल करेंगे different different questions में ठीक है second लोग पर आते हैं यह तो multiplied का case हुआ second case होता है कि अगर second case है अगर a to power n है divided by a to power m मतलब इसको हम इस तरह भी लिखा जा सकता है देखो यह कहने का मतलब कि इसको तो हम लिखते हैं a to power n माइनस m ऐसा क्यों लिखते हैं सोचो कि कि यह देखो हम लोग divide जब भी करते हैं न हम लोग division का रूल पर है a to power n divided by बदल कर multiplied जब लाते हैं इसका reciprocal लेते हैं इसका reciprocal one by a to power m होता है ठीक है यह जब उपर जाएगा इन टू पावर तो ऊपर जाता है तो निगेटीव हो जाता है ठीक है बेस सेम है multiplied है तो हम लोग फर्स्ट लोग का इसमें इसमाल करेंगे यह हो जाएगा a to power n plus minus m ठीक है this can be written as n minus m ठीक है इस तरह हम लोग second लोग को देखें इस पर question हम लोग देखते है for example question है question हम one की 4 to power 5 is divided by 4 का square हना तो simply हम लिख सकते है 4 to power 5 minus 2 this can be written as 4 का अना मतलब 16 into 4 यह हो जाएगा 64 ठीक है second 9 to power 2 divided by 9 to power 1 this can be written as 2 minus 1 9 to power 1 मतलब 9 ठीक है इस तरह second law भी हमारा complete हो गया third पर move करते हैं लोग यह तो multiplied or divide का case हो गया थार्ड हमारा अगर 8 to power minus n है this can be written as a to power n कभ denominator में जाकर अगर denominator में निगेटिव है minus m है तो ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा पॉजिटिव हो जाएगा डिवाइडर बहुत इंपॉर्टेंट बात है इसको ध्यान दीजिएगा फोर्थ में आजे आ जाते हैं एटू पावर एन इस मने एटू पावर एन है उसका पूरे पर क्या है पावर एम हाना इस कंडिशन में पावर क्या हो जाता है मुल्टिप्लाइड हो जाता है ठीक फिप्ट फो एक्जाम्पल देख लो सिक्स्टू पावर स्क्वार का होल क्यों अना तो सिक्स का स्क्वार इन्टू थ्री मतलब यह हो जाएगा सिक्स्टू पावर सिक्स अना आप सॉल्व करके देख सकते हैं दोनों का वैलू बढ़न होता है तो इसको प्रूफ किया जा सकता है जैसे फाइब टू पावर 5 सीी मिस्स सकते हैं 5 पावर 1-1 मतलब में से फनको गटाएंगे तो पावर क्या हो जाएगा जीरो अगर हम हंडेड में से 100 को सब्ट्रैक्ट करते हैं तो पावर जीरो मतलब यहां जरूरी नहीं है कि हम 1-1 किये ता भी 1-1 किजिए आप यहां पर 2-2 कर सकते हैं 3-3 कर सकते हैं 4-4 कर सकते हैं यह इसको नहीं solve करके A to power n-n भी कर सकते हैं क्या कर सकते हैं N-n कर सकते हैं अब देखो एक लोग पढ़ें ajudar 8分-10 in निक सकते हैं इसको लिख सकते हैं क्योंकिब कर देखो हम लोग deg करते हैं तो N-N आ जाता हमाना अलग किये मतलब एक लमाव 2 पार n इन इनतू एट पार एम इसको जब हम करते हैं अगर ऑट आहिंट चाहर यहां करते दे तो सेम है अन्हां न-n-2-1-1-2-1-1-1-1-8-1-2-1-2-2-3-1-1-2-1-2-2-3-4-1-2-2-2-2-3-1-3-2-2-1-2-2-3-1-2-2-4-2-2-2-2-2-3-2-2-2-2-2-2-3-2-2-3-2-2-3-2-4-3-4-2-3-2-3-7-2-3-4-3-2-4-3- और यह denominator numerator cancel out बच्चा किया वन जो की RHS के बढ़ावड है यह तो हो गया इस फॉर्म में अगर हमको बोलेगा कि 5 का पाउर 0 is equal to 1 होता है तो कैसे होता है तो 5 पाउर 2-2 कर सकते हो 3-3 कर सकते हो इसको क्या लिख सकते हैं 5 का पाउर 2-5 का पाउर माइनस 2 यह लिखाएगा 5 का स्क्वाइड बाइ या डिवाइड बाइन लिखकर हम क्या करते हैं इसको इन्टू 1-5 का स्क्वाइड लिख सकते हैं यहां पर यह कैंसल आउट हो जाएगा वैलू वन हो जाएगा इसकल टू आरचे से ठीक है यह हमारा इतना लौ है इस लौ का हम लोग नंबर पर भी इंप्लीमेंट कर सकते हैं जैसे एक राचन नंबर है जिसका पावर एम इस मल्टिप्लाइड विद अनादर राचनल नंबर डट इस एब बाइबी सेम बेस का पावर एम है तो इसको लिख सकते हैं यह प्लस एम ठीक है ना तो अलग से इसको बताने का जोत नहीं है मतलब जितना भी इंटीजर्स का हम लोग लोग पर है वह सब एप्लिकेवल एक इस पर राचनल नंबर पर ठीक है एक बात बताने लाइक है जैसे देखो एटू पावर एक्स है क्या है एटू पावर एक्स इस इक्वाल टू एटू पावर वाई तो यह कब होगा जब एक्स और वा्या इक्वाल होगा वह प्रूह बात समध़् मैं आरहिए रही है हम क्या बोलtech तो अगर हम लिखें 5 का स्क्वार इस इक्वाल टू 25 इसका मतलब 5 निखेंगे रिए तो हेस सेम तो प्रवर भी एक्वल होना चाहिए इस पर कोशें हम बनाते हैं अगर तूदी पावर एचिज इकवल टूगी सिक्स्टीन हम लेते हैं सब्सक्राइब क्या हो जाएगा बेश सेम रहेगा एक वल्टू में रहेंगा ठीक है क्यों कि एक्वेशन को सटीसफाइब नहीं करें गया सिजब तो होजाए एकवल टू कैंसिल आउट अथा कि एकवल टू नहीं होगा तू रखते फिर नहीं होगा थी रखते नहीं होगा फोर रखो गया तो जो की एक्वल कि एकवल एकवल कद्वाइब ते यह बहुत ही मिपोर्टेंट है higher classes के लिए और आप का chapter में भी कुछ questions है इस पर बेंगे कुछ questions see we have three questions on the board first question is evaluate this this and this this one is simplification here we have to find the value of n find n का value इसमें निकालना है तो इसको देखो किसी भी नवर का पावर अगर 0 होता है उसका वैलो कितना होता है one होता है किसी नवर का पावर अगर 0 है उसका वैलो कितना होगा one the 2d power 0 is equal to 1 to ors and this is equal to take is को देखो अभी हो पहले discuss कि एक अगर power का whole power रहे तो power क्या हो जाता multiply तो this can be written as 1 by 3 to the power minus 6 2 into minus 3 that is minus 6 अभी negative interchange होगा numerator denominator में आ जाएगा और denominator numerator minus 3 by 1 to the power 6 और इसको simplify कर दोगे जो आएगा पीडkę यहां पर सिंप्लीफाइ sommes को देखो 6 का पाऊण क्या है सकते हैं इसको गना Pak eight ना कशिके हैं वन बाइस वग्या थना जो है कि देखो यह इसको से मगर हम लेते हैं 48 38 माइनस 6 हो जाएगा पावर माइनस 1 प्लस यहां पर देखा हम 6 लिए हैं तो यह 3 माइनस 2 दिद पावर माइनस 1 यह वैलू हो जाएगा 1 बाइ 24 तो दिद पावर माइनस 1 अब को होगे 1 24 लिख सकते हैं 24 बाइन इसको लिख सकते हैं 6 बाइन यह यहां देखो क्या करना है जैसे कि इस को सिंपलिफाइ करना है कि हाना सिंपलिफाइ 10 इंटू 5 तो पावर न्लस ब्लस 25 इंटू 5 तो पावर एन हाना अब देखो कि यहां जो कॉमन है उसको निकालेंगे क्या करेंगे कॉमन हो निकालेंगे सबसे पहले हम 10 इन्टू 5 तू पावर एन इन्टू 5 तू पावर वन लिख सकते हैं क्योंकि एड़ अप है ना देखो पावर जूटा हुआ है तो हम अलग अलग लिखकर इन्टू कर दिये में प्लस 25 को 5 का स्क्वार इं फावर एं लिख सकते हैं वाइड बाइड इन्टू 5 तू पावर एन इन्टू 5 का पावर एन इन्टू 5 का पावर वन तो कि बहुत बच्चे लोग यहां इसे से काट देंगे ठीक ना वह नहीं करना है क्योंकि मैं अपर प्लस साइन तो काटना है इसमें हम फाइव का पावर एंट तो कॉमन है यहां भी है और यहां भी uman meeting उपर 10 बच यहां यहां पर प्लस फ़ाइड़ बच यहां पर है आप यह वन पावर रह गिया क्योंकि आपака लूड यहां पर यह और यह आप काट सकता है क्योंकि यह multiplied के फॉर्म में आ गिया दिस कान भी डिटेन आज 15 by 25 सो 3 by 5 इस यूर ठीक है ना इसको अच्छे से एक बार समझना नहीं समझ में आएगा तो हम लोग मैसेज करके या फोन करके हमसे यह कर सकते हो कि लिए कर सकते हो ठीक है यहां पर देखो इसको स्कॉर्म 3 का स्क्वार इंटो 3 to power n is equal to 3 to power 6 लिख सकते हैं बेश सेम पावर शुट भी आड़ेट टू प्लस एन होगा इस इकल तो 3 to power 6 तो यह कब सेटिफाई करेगा जब पावर इक्वल होगा तो पावर को मिक्वल कर दिए तो एन का वालुए आंसर 6-2 that is 4 आ गया हना य यह नाइन कुम 3 का स्कॉर्म लिख सकते हैं तो पावर एन पहले सा मॉल्टिप्लाइड है इस इकल टू पावर इक्वल होग जागा तो प्लस एन इस इकल टू टू 6 एन का वैलू क्या होग जागा 6-2 इस इकल टू 4 ठीक है तो यहां पे हम करते हैं इस वीडियो को और आप लोग को एक्सरसाइज दिया जाएगा उस एक्सरसाइज को बनाईएगा ठीक है थैंक्यू क्लास